नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं how to learn astrology YouTube channel. नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल में। दोस्तों, जिन किसी व्यक्तियों के जीवन में मान सम्मान की कमी रहती है, उन व्यक्तियों को सूर्य देवता की पूजा अवश्य करनी चाहिए। अपनी कुंडली में कमज़ोर हुए सूर्य को प्रबल करने से जगत में मान सम्मान की प्राप्ति होती है, आयु वृद्धि, धन वृद्धि होती है। बहुत सारे लोगों की यह समस्या रहती है कि उनकी कभी भी कोई इच्छा पूर्ण नहीं होती है। ऐसे में यदि व्यक्ति सूर्य देवता को दोस्तों, राहु और केतु बेहद ही क्रूर ग्रह हैं, लेकिन काफ़ी कम ही लोग जानते हैं कि जब भी किसी की कुंडली में राहु व केतु बलवान होते हैं तो लॉटरी व सट्टा लगने के प्रबल योग बनते हैं। यानी कि अचानक से धन मिलना, गड़ा हुआ धन मिलना या फिर धन आने के मार्ग खुल जाना, ये सभी राहु और केतु जब आपकी कुंडली में प्रबल होते हैं तब आपको ऐसे योग बनने लगते हैं। जब भी किसी व्यक्ति का राहु और केतु बलवान होता है तो ऐसा व्यक्ति अपने आप में मायावी शक्तियाँ समेटे हुए होता है। दोस्तों, राहु और केतु जितने ज़्यादा क्रूर होते हैं उतने ही ज़्यादा रहस्यमय भी होते हैं और ऐसे ही लोगों पर अचानक से माता लक्ष्मी मेहरबान हो जाती है और धन की प्राप्ति होती है। तो दोस्तों, आज की जो वीडियो है जिसमें हम आपको उपाय बताएँगे, इसे करने से राहु और केतु तो बलवान होते ही हैं, साथ ही माता लक्ष्मी प्रसन्न होकर धन आगमन के सभी मार्ग खोल देती है। प्रसन्न कर ले तो उनकी सभी मनोकामनाएँ शीघ्र ही पूर्ण हो जाती हैं। दोस्तों, ऐसा भी देखा जाता है कि जब भी कोई व्यक्ति किसी खास वस्तु को प्राप्त करने की इच्छा करता है तो वह व्यक्ति के भाग्य से ही निकल जाती है। ऐसा लगता है जैसे कि हाथ में आने वाली कामयाबी हाथ से बंद मुट्ठी की रेत की तरह फिसल गई हो। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएँगे कि किस प्रकार से आप अपने ऐसे दुर्भाग्य से पीछा छुड़ा सकते हैं। दोस्तों, सभी विघ्नों को और सभी प्रकार के दुर्भाग्यों को अपने अंदर खींच लेने की शक्ति होती है पीपल के पेड़ में। इसीलिए आज की इस वीडियो में हम आपको बताएँगे किस प्रकार से आप अपने दुर्भाग्य को पीपल के पेड़ की जड़ में छोड़ सकते हैं ताकि वह कभी भी आपके जीवन में वापस ना आए। क्योंकि दोस्तों, आपका दुर्भाग्य ही है जो कि आपका कभी पीछा नहीं छोड़ता है, सभी बनते बनते कामों को बिगाड़ देता है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको अपने दुर्भाग्य से पीछा छुड़ाने वाले एक बहुत ही खास उपाय के बारे में बताने वाले हैं। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो आप इसे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में जय बजरंग बली लिखना ना भूलें। जिस किसी व्यक्ति की कुंडली में सूर्य ग्रह अनुकूल स्थिति में होते हैं, यानी कि किसी पाप ग्रह की छत्र छाया में या फिर किसी पापी ग्रह की दृष्टि जब उन पर पड़ती है, तो व्यक्ति के जीवन में ऐसी ही स्थितियों का सामना करना पड़ता है जब उसकी सभी प्रिय वस्तु छिन जाती है, किसी भी कार्य में कामयाबी नहीं मिलती है, बनते बनते कार्य बिगड़ने लगते हैं और जिस किसी चीज की वह सबसे ज्यादा मनोकामना रखता है वही चीज उसके हाथ से छूट जाती है। तो दोस्तों, अगर आपके साथ भी ऐसा होता है कि आपकी कोई भी मनोकामना या फिर आपकी अंतर्मन की कोई इच्छा पूर्ण ही नहीं होती है, तो आपको जरूरत है सूर्य देव को बलवान बनाने की। और इसके लिए आज हम आपको बहुत ही छोटा सा लेकिन खास और शक्तिशाली, यूँ कहिए कि महाशक्तिशाली उपाय आज हम आपको बताने वाले हैं। दोस्तों, ज्योतिष शास्त्र में अनेकों उपाय बताए जाते हैं, लेकिन ज्योतिष शास्त्र के उपायों में वो शक्ति नहीं होती है जो कि तंत्र शास्त्र के उपायों में होती है। इसीलिए आज की इस वीडियो में हम आपको तांत्रिक टोटका बताने वाले हैं जो कि बहुत ही प्रभावशाली है और बहुत ही कम समय में आपको असर दिखने को मिलता है। अगर आप भी इस उपाय को जानना चाहते हैं तो एक बार कमेंट बॉक्स में जय बजरंग बली अवश्य लिख दें, ताकि बजरंग बली की कृपा आपके ऊपर सदैव बनी रहे। दोस्तों, आपसे निवेदन है कि आप इस वीडियो को पूरा देखें और पूरी विधि को अच्छे तरीके से समझ लें, क्योंकि दोस्तों अगर आपने पूरी विधि से इस उपाय को किया तो निश्चित रूप से ही आपको फल मिलेगा। आज तक जिस किसी व्यक्ति ने भी इस उपाय को किया है उसको इसका परिणाम देखने को अवश्य मिला है। इसीलिए आप पूरी वीडियो को अंत तक देखें और कमेंट बॉक्स में जय बजरंग बली अवश्य लिखें। दोस्तों, इस तांत्रिक टोटके को करने के लिए आपको तांबे की वस्तु का इस्तेमाल करना है। तांबे की वस्तु आपके लिए कोई छोटा सा छल्ला भी हो सकती है। यदि आपके पास नहीं है तो आप इस उपाय को करने से पहले ही आप ले आए। आपको एक बात और बता दें कि आप इस उपाय को किसी भी दिन कर सकते हैं। कोई भी शुभ मुहूर्त, एकादशी, रविवार, होली, दिवाली या फिर किसी भी खास मुहूर्त पर आप इस उपाय को करेंगे तो आपको ज्यादा जल्दी परिणाम देखने को मिलेगा। अन्यथा आप इसे किसी भी दिन कर सकते हैं और इसे करने के लिए आपको शाम के समय का उपयोग करना है। आप एक तांबे का छल्ला लेकर के अपने सिरहाने रख करके रात्रि को सो जाएं। आपका जितना भी दुर्भाग्य है, दुर्भाग्य वाली ऊर्जाएं हैं, वे सभी इस तांबे के छल्ले में अवशोषित हो जाएंगी। दोस्तों, अगले दिन सुबह उठकर प्रातःकालीन आपको स्वच्छ हो जाना है। अपने नित्य कर्म करने के बाद पूर्णतः स्वच्छ हो जाए और सुबह अपने मंदिर में बैठ करके जो रोजाना पूजा करते हैं वह पूजा आपको कर लेनी है। और शाम को जब सूरज ढलने वाला हो तो अपने घर के आसपास कहीं भी जहां पीपल का पेड़ हो उससे तीन कदम की दूरी पर अपने पैरों से तीन कदम नाप लें और तीन कदम की दूरी पर एक छोटा सा गड्ढा खोद लें और उसमें इस तांबे के छल्ले को गाड़ दें। बस आपको इतना सा एक छोटा कार्य करना है और एक बात का विशेष ध्यान रखना है कि जब आप इस तांबे के छल्ले को गाड़ देंगे तो उसके ऊपर से मिट्टी को ढक देने के बाद थोड़ा सा जल अपने दाहिने हाथ से अवश्य छिड़क दें और छिड़क देने के बाद बिना पीछे मुड़े देखे अपने आप को किसी से भी व्यस्त किए बिना आपको अपने घर वापस आ जाना है। दोस्तों, अगर आपने पीछे मुड़कर देखा तो आपका दुर्भाग्य आपका पीछा कभी नहीं छोड़ेगा। इसीलिए आपको रास्ते में रुकना नहीं है, सीधे अपने घर आना है। घर आने के बाद अपने मुख पर तीन बार पानी के छींटे मारकर मुख को साफ कर लेना है। बस इतना करने से यह उपाय पूर्ण हो जाता है और आपकी दिन दूनी रात चौगुनी तरक्की होने लगती है, क्योंकि आप अपने दुर्भाग्य को पीपल के पेड़ के नीचे छोड़ आए हैं। बस आपको ध्यान इस बात का भी रखना है कि आप अधिक से अधिक भगवान को याद करें, दूसरों की सेवा करें, मदद करें। इसीलिए दोस्तों, आप इस वीडियो को जितना हो सके उतना शेयर करें और कमेंट बॉक्स में जय बजरंग बली अवश्य लिखें, क्योंकि दोस्तों, जब किसी व्यक्ति के जीवन में अंधकार होता है तो उस व्यक्ति की मदद करना सबसे बड़ा ही पुण्य का कार्य होता है। दोस्तों, आपकी जेब से कोई भी पैसा नहीं लगने वाला है। आप इस वीडियो को शेयर करें और कमेंट बॉक्स में भगवान का नाम लिखना तो बहुत ही पुण्य का काम है। इसीलिए आप जितना हो सके कमेंट बॉक्स में जय बजरंग बली अवश्य लिखें, ताकि आपके ऊपर बजरंग बली की कृपा सदैव बनी रहे। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में केवल इतना ही। कल फिर आपसे मुलाकात होगी एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए दे में इजाजत, धन्यवाद। कमेंट बॉक्स में लिखते रहें जय बजरंग बली।